बिहार की चक्रव्यू में फस गए हैं बिहारी बाबू पशिमंगाल में आसन सोल सीट पर कल उपचुनाव होना है और शत्रुगंद सिन्हा यहां से टीमसी के उमीदवार अच्छा बिहारी बाबू को हराने के लिए बीजेपी ने यहां बिहारी चक्रव्यू ही बना डाला तो अब सवाल ये कि शॉटगं हसेंगे या फिर इस चक्रव्यू से निकल जाएंगे बिहारी बाबु के नाम से मश्हूर शत्रुग्न सिन्हा सांसत बनने के लिए बंगाल की आसन सोल सीट से किस्मत आजमा रहे हैं जो की बाबु सुप्रियों के इस्तीफे की वजह से खाली है करीब तीन हफ्ते तक आसन सोल की गलियों में खाक छानने के बाद अब बिहारी बाबु के किस्मत का फैसला होना है शत्रुग्न सिन्हा यानि बिहारी बाबु आसन सोल से ममता बनर्जी की पाठी टीमसी के उमिदवार है और उन्हें घेरने के लिए बिजेपी ने चुनाव के आखरी मौके पर बिहारी चक्रवियों तैयार किया था और ये चक्रवियों के चार चेहरे हैं टीवी स्क्रिन पर आपको इस वक्त बिहार से तालुक रखने वाले चार बड़े नेता दिख रहे हैं और इस चारो बिहारी नेता बिहारी बाबु यानि शत्रुग्न सिन्हा को संसत पहुचने से रोकने के लिए आसन्सोल पहुचे थे रविशंकर प्रसाद में पटना साहिब में बिहारी बाबु को हराया था अब आसन सोल में भी बीजेपी की जीत का दावा कर रहे हैं इस तरह पाटली पुत्र के दूसरे सांसर राम कृपाल यादव ने भी बीजेपी के पक्ष में प्रचार किया और विहारी बाबु को रिजेक्टेट बता दिया अगर मैं जूट बोलना हूँ तो पता कर सकते हैं और ये रिजेक्टेट है वहाँ से एक्सपारी है ये एक्सपारी रिजेक्टेट लोगों को कोई अपनाएगा पटना के लोगों रिजेक्ट कर दिया दर्शकों को बता दे कि शत्रुग्न सिनहा 2019 में पटना साहिब से हारे थे 2009 से 2019 तक पटना साहिब से सांसद रहे उससे पहले राज्यसभा के सांसद रहे वाजपई सरकार में केंदुरी मंतुरी रह चुके हैं अब बिहारी बाबू आसलसोल में जीत के लिए जी तोड़ महनक किये हैं बिहारियों की बीच बिहारी बाबू दिखे तो बंगालियों की बीच खुद को बंगाली बाबू भी बना लिया आसन्सों लोकसभा सीट के उपचनाव के लिए शत्रुगन सिना को उमीदवार बनाकर त्रुणमूल कॉंग्रस सुप्रीमो ममता बनर जी ने एक तीर से कई निशाने कर दी हैं पहला वो बखुभी जानती हैं कि बिहारी बहुलेस इलाके में अभी तक त्रुणमूल कॉंग्रस कभी नहीं जीती है ऐसे में ये दाउं कितना सार्थक होगा ये बड़ा दिल्चस्प होगा देखना तो वहीं दूसरी ओर शत्रुगन सिना के जरिये पार्टी का विस्तार बंगाल के बाहर अन्य राज्यों में भी किया जा सकता है क्योंकि शत्रुगन सिना की पहचान न सिर्फ एक नेता की बलकि एक अभी नेता के तोर पे भी बहुत बड़ी है बिहार के रहने वाले दिल्ली सिसांसत और भोजपूरी गायक मनोच तिवारी कह रहे हैं शत्रुगन सिना को बिहार ने नहीं अपनाया इसलिए अब बिहार के लाला नहीं रह गए मनोच तिवारी के इस बयान पर शत्रुगन सिना कह रहे हैं कि जवाब आसन सोल की जंता देख शत्रुगन सिना के खिलाफ बिजेपी ने जिन अगनी मित्रा पॉल को उतारा है वो आसन सोल नौर्थ सीर्ट से बिजेपी की विधायक है और महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष रह चुकी है पेशे से फैशन डिजाइनर है जो शत्रुगन सिना को बहरी और खुद को आसन सोल की बेची बताती है पस्चिम बर्दमान जिले का मुख्याले है आसन सोल जो की बंगाल का दूसरा सबसे बड़ा शहर है एक तो अध्योगिक इलाका है दूसरा जहरखंट से सटा हुआ है आसन सोल में गैर बंगाली वोटर करीब 50 प्रतिशत हैं इन में से ज़्यादत तर मूल रूप से बिहार शहरखंट के रहने वाले हैं जो की कोईला खदान स्टील फैक्टरी में काम करते हैं मतलब ये कि यहां गैर बंगाली वोटर जीत हारताय करने की ताकत रखते हैं इसे दम पर दो बार से बीजेपी यहां जीतती रही है मंगलवार को यहां वोटिंग और 16 अप्रेल को नतीजे आएंगे